मुखिये की मूर्खता। कहानी को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। अभी भी बिना सब्सक्राइब किए कई लोग सुन रहे हैं, प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। घराने की परंपरा के अनुसार वृषभेंद्र गांव का मुखिया तो बना, लेकिन था वह बुद्धू। एक बार एक किसान ने उससे शिकायत की, महाशय, मेरे खेतों की फसल एक भैंसा चर रहा है, किसी उपाय से उसे वहाँ से बाहर भगा दीजिए ना। मैं नौकरों को भेजकर उसे भगवा दूंगा, वृषभेंद्र ने कहा। तब तक तो शायद वह सारी फसल कुचल डालेगा, किसान ने फिर कहा। तब तो उसको खेत के बीच से निकालने के लिए दो आदमियों का इंतज़ाम कर देता हूँ। ग्रामाधिकारी के इस कथन के खींचकर बेचारा किसान वहाँ से चला गया। एक बार ग्रामवासियों ने उसका मजाक उड़ाने के लिए उससे कहा, महाशय, गांव के सभी लोगों का यह विचार है कि शिवालय को एक गज पीछे हटाया जाए तो उत्तम होगा। अरे, यह कौन बड़ी बात है, कहकर वृषभेंद्र ने सौ लोगों को बुलाया और उनको मंदिर पीछे हटवाने के लिए आदेश देकर निशाने के लिए अपनी पगड़ी मंदिर के पीछे एक गज की दूरी पर रखी। लोगों ने मंदिर हटाने का नाटक किया और उसे कहा, महाशय, आप पीछे जाकर देखकर तो आइए, मंदिर पीछे हट गया है नहीं। ग्रामाधिकारी मंदिर के पीछे गया तो वहाँ पगड़ी थी ही नहीं, कोई उसे चुरा कर ले गया था। मगर अधिकारी दौड़कर फिर लोगों के पास आया और कहने लगा, अरे, तुम लोगों ने मंदिर एक गज से अधिक पीछे ढकेला है, मेरी पगड़ी उसके नीचे दब गई है।